कुही शहर के पास हुई घटना सोमवार दोपहर करीब तीन बजे कुही कस्बे के पास एमआईडीसी इलाके में प्लाईवुड इंडस्ट्रीज नामक कंपनी में आग लग गई। माना जा रहा है कि आग कंपनी के तेल पाइप में रिसाव के कारण लगी है। आग से लगभग 10 करोड़ रुपए का नुकसान हुआ। प्रभुदास पटेल ने कहा, इस कंपनी में प्लाईवुड बनाया जाता है जो कुही मंडल रोड के पास स्थित है। इसके लिए पहतिया और कुटार का इस्तेमाल किया गया और उन्हें कंपनी परिसर के अंदर भी रखा गया। इसके अलावा प्लाईवुड और अन्य उद्देश्यों के लिए कुछ रसायनों और तेलों का उपयोग किया जाता है। रसायन और तेल को पाइपलाइन द्वारा मशीन तक पहुंचाया जाता है, जिसका कि एक पाइप लीकेज के कारण तेल नीचे गिरा और तापमान के कारण तेल में आग लग गई और आग ने पल भर में पूरी कंपनी को अपनी चपेट में ले लिया। आग पर काबू पाने के लिए उमरेड नगर फायर ब्रिगेड की दो गाड़ियां मौके पर पहुंची। देर रात तक आग पर काबू पाना जारी है। आग की लपटों और धुएं के गुबार को देखते हुए यह आग तेज होती है। सूत्रों ने कहा कि संभावना को नियंत्रण में नहीं लिया जाएगा। उन्होंने आगे कहा कि अन्य जगहों से दमकल की गाड़ियां बुलानी चाहिए। घटना की सूचना पुलिस को नहीं दी गई। कंपनी के मालिक प्रभुदास पटेल ने कहा कि वह मंगलवार सुबह पुलिस को इसकी सूचना देंगे। सोमवार दोपहर कंपनी में कम से कम सत्तर कर्मचारी काम पर थे। इनमें कुछ महिला कार्यकर्ता भी शामिल है। आग की भनक लगते ही मजदूर भागने लगे। उसमें तेल का धमाका हुआ। हालांकि सभी कर्मचारी कंपनी से सकुशल निकल गए, इसलिए किसी को चोट नहीं आई। इस कंपनी की छत टीन की चादरों से बनी है। आग की तपिश से छत का पूरा सिरा झुलस गया था। नतीजन अंदर की सारी मशीनें, उद्विलाव, रसायन, प्लाईवुड और कच्चा माल जल गया है। कुछ पुलिस थानेदार चंद्रकांत मदान के मार्गदर्शन में स्थिति की निगरानी कर रही थी।